Class 4, Subject English Reader Children, let's continue chapter reading Tom paints the fence Aunt Polly suddenly emerged from the house behind them and waxed Jim with her slipper Aunt Polly अचानक से उसके पीछे रकट होती है या अचानक से उसके पीछे आती है और जिम को अपनी slipper से wax करती है forcefully hit करती है इने flash Jim is flying down the street and Tom is whitewashing with wager अचानक और जो जिम था वो street पर गिर जाता है गली में गिर जाता है और Tom बड़ी ही इस फूर्ती के साथ whitewashing करने लगता है Aunt Polly looks sternly at Tom Aunt Polly, Tom को बड़ी ही सकती से देखती है then goes back to the house with her slipper in her hand और अपने हाथ में slipper लिये हुए घर की ओर वापस जाती है and Trump in her eye और उनकी आखों में जीत की चमक होती है but Tom's energy did not last he began to think of the fun he had planned for this day लेकिन Tom की energy अभी खत्म नहीं हुई थी वह उन चीजों के बारे में सोचने लगा उन आनन्दायक चीजों के बारे में सोचने लगा जो कि उसने उस दिन के लिए प्लैन की थी and his sorrows multiplied और अपने दुखों के बारे में भी सोचने लगा soon the free boys would come for this day and for this day and sorry soon the free boys would come tripping along on all sorts of delicious expeditions and they would make a word of fun of him for having to work the very thought of it burnt him like a fire उसने सोचा जल्दी ही जो लड़के स्वतनत्र हैं वो आएंगे और उसने जो चीजें उस दिन के लिए प्लैन की थी उस पर tripping करेंगे और उसका मजाक उड़ाएंगे कि वह कारी कर रहा है यह विचार उसको fire की तरह जला रहा था he got out his worldly wealth and examined it bits of toys marvels and trash उसने अपनी चीजें ली जो उसके पास खेलने की वस्तों थी उसे ली और उनका परिच्छड किया जिसमें क्या क्या था bits of toys marvels and trash enough to buy and exchange of work maybe but not half enough to buy so much as half an hour of your freedom उसने सोचा क्यों ना इन चीजों के बदले कार कराया जाए लेकिन फिर उनने सोचा हो सकता है इन चीजों को देकर भी मैं अपनी आधा या एक घंटे से अधिक स्वतंत्रता ना ले पाऊं मुझे इस से अधिक स्वतंत्रता नहीं मिलेगी तो उसने अपने जो उसके पास खेलने की बस्तों थी लिम्टेड मींस जो थे उसने अपनी पॉकेट में रखे और बोईस को खरीदने का आइडिया जो था उसको त्याग दिया अधिस डार्क एंड होपलेस मोमेंट इस अंधिरे और निराशावादी छड में एन इंस्परेशन बस्त अपॉन हिम उसके मस्तिस्क में एक प्रियना उत्पन हुई कि कुछ ना करने से कुछ करना ही ज्यादा मैत्पूर होता है नेरेटर वन टॉम टेक्स अफिज ब्रस एंड गोश ट्रेंक्ली टू वर्क टॉम ने अपना ब्रस उठाया और शांति पूर्वक अपने कारे पर लग गया बैन रोजर कम इंटू साइट होपिंग इसकपिंग एंड जंपिंग बैन रोजर वहाँ पर इसकपिंग और होप नेरेटर वाज इसे टॉम डर रहा था बैन इस एटिज एंड एपल एंड इंपर्स नेटिंग एंड इस्टीम बोट तोम गोश ऑओन वाइट वाज़िंग विदाओ पेंग एंड अटेंशन तो दा हूमन इस्टीम बोट जो बैन था वह उसका मजा खुडा रहा था वह ए अपनी मनुरंजन के लिए किसी का मजाक उढ़ाना टॉम गोज ओन वाइट वाशिंग टॉम ने उसकी यूमन स्टीम बोट पर ध्यान नहीं दिया और उसने अपनी वाइट वाशिंग कांटीनू रखी बैन स्टॉपस एंड इस्टियर सेट हिम बैन रुका रुकता है और उसको गूरते हुए देखता है तॉम समस्या में हो तुम परिशानी में हो क्या तुम परिशानी में नहीं हो ने रिटर टू देर इस नो आंसर उसका कोई आंसर नहीं मिलता है टॉम जो था उसने जो उसने last दिया तुम को last दिया और एक आर्टिस्ट की नजर से उसे देखने लगा फिर एक जेंटल स्वीप उसने दिया और फिर अपना result देखने लगा ऐस भीकॉऌर पहली की तरह बैन जो था उसके पास आता है narrator Tom's mouth is watering for an apple Tom के मुझे में पानी आ रहा था apple के लिए but he sticks to his work with a look of utmost concentration लेकिन उसने अपने कार को बहुत ही concentration से पकड़ा हुआ था यानि कि अपना कार जो था बहुत ही ध्यान पूर्वक कर रहा था Hello, you have got to work Hey, तुम्हें ये काम करना पड़ेगा Tom Wheeling about suddenly Why it's you Ben I was not noticing अरे क्यों तुम Ben मैंने ते तुम पर ध्यान ही नी दिया Ben I am going swimming Don't you wish you could मैं swimming पे जा रहा हूँ क्या तुम इच्छा नहीं रखते कि तुम भी ऐसा कर सकते but of course you would rather work wouldn't you of course you would तुम्हें तो कार करना होगा निश्चे ही तुम्हें करना होगा Tom What do you call work तुमने क्या कहा कार या Ben pointing to the fence fence की और इसारा करते हुए Why isn't that work क्यों ये कार नहीं है Tom resumes his white washing Well, maybe it is and maybe it is not All I know is it suits Tom Sawyer Tom Sawyer ये कार हो भी सकता है और नहीं भी लेकिन मैं तो बस इतना जानता हूँ कि ये Tom Sawyer को suit करता है Ben Oh, come now You don't mean to say that you like it Oh, come now क्या तुम्हारा कहने का मतलब ये तो नहीं कि तुम इसे पसंद करते हो Tom Continuous white washing with utmost concentration वे अपनी white washing बड़े की ध्यान पूर्वक जारी रखता है Like it Well, I don't see Why I shouldn't like it Does a boy get a chance to white wash a fence everyday? मुझे ये कार पसंद है मैं नहीं जानता कि boys इसको क्यों नहीं लाइक करते Why I should not like it मुझे ये क्यों नहीं पसंद करना चाहिए क्या प्रतीक लड़की को white wash करनी का fence को white wash करनी का chance प्रती दिन मिलता है narrator 2 This puts the thing in a new light for Ben Tom की इस बात से Ben की मन में एक नया प्रकाश उत्पन हुआ यानि कि एक नया आइडिया उत्पन हुआ